ये कोई ट्रेडिंग या स्टॉक मार्केट से रिलेटेड वीडियोस नहीं है। ऐसे बोला जाता है ना कि इंसान से इंसानियत का भरोसा उठ गया है। उसका मैंने लाइव एग्जांपल देखा था 19 मार्च को। मतलब आज के टाइम पे इंडिया में ऐसा सोच हो गया लोगों का, मैक्सिमम लोगों का ऐसा सोच हो गया है कि अगर आपके आँख के सामने किसी का डेथ हो रहा है, कोई आपके आँख के सामने मर रहा है, फिर भी आप अपना काम पहले पूरा करोगे, आप अपना काम निकालोगे, फिर उस आदमी का हेल्प करोगे। वो भी डिपेंड करता है कि मन कर रहा है हेल्प करने का कि नहीं, ठीक है। ऐसा सोच हो गया है लोगों का, मतलब इतना ज़्यादा सेल्फिश हो गया है ना। बोला जाता है ना कि कलयुग का समय आ गया है, वो कलयुग का समय दिख रहा है कि हाँ सच में आ गया है। मैं आपको पूरा कांड बताता हूँ कि हुआ क्या था उस दिन। 19 मार्च को पटना में बहुत तेज़ बारिश हो रहा था। मैं कॉलेज से वापस आ रहा था तो मैं एम्स से लगभग 100 मीटर पहले, एम्स पटना से लगभग 100 मीटर पहले मैं रुका ताकि बारिश अगर रुक जाएगा तब मैं घर जाऊंगा। और मैं उस टाइम ये क्लिप बनाया था। तो यहाँ पर आप रोड देख रहे होगे ना, एक 80 साल का एजेड आदमी रोड क्रॉस कर रहा था। वो अपना कान का चेकअप कराने गया था क्लिनिक में। अब जब वो रोड क्रॉस कर रहा था, इस क्लिप में आप देखोगे यहाँ पे ये रोड क्रॉस कर रहे थे, तो जब वो डिवाइडर पे आए तो उधर से एक ट्रक आ रहा था जिसका स्पीड 30 से 35 किलोमीटर पर आवर होगा। मतलब नॉर्मल रोड में अगर इतना स्पीड रहता है ट्रक का तो वो काफ़ी होता है। तो जब वो डिवाइडर से क्रॉस हो रहे थे, जब वो मेरे तरफ आ रहे थे, तो उधर से वो ट्रक वाला आके उनको ठोक देता है, ठीक है। तो मुझे ऐसा लगा कि यार ट्रक वाला कस के ब्रेक मारा होगा तो वो हड़बड़ा के नीचे गिर गए होंगे। लेकिन एक दो मिनट बाद ही पूरा वहाँ पे भीड़ लग गया, ठीक है। और मैं जब जाके देखा ना वहाँ पे, तो उनका ट्रक जो था वो ट्रक से जब टकराए थे तो उनका लेफ़्ट साइड वाला पूरा यहाँ पर जो सर था वो पूरा फट गया था, यहाँ से यहाँ पूरा फट गया था। और ज़मीन पे, रोड पे पूरा खून खून हो रहा था, लगभग पूरा खून हो गया था। बारिश का समय था, पूरा लाल हो गया था। लेकिन वहाँ पे कोई एक इंसान नहीं था, पंद्रह बीस लोग में से कोई भी एक इंसान नहीं था जो उनको उठा के आगे सौ मीटर पे एम्स पटना है, हॉस्पिटल इतना अच्छा हॉस्पिटल है, अब जाके उनको दिखाओ वहाँ पे, उनको वहाँ पर कम से कम एडमिट करा सकते हो। कोई भी एक ऐसा बंदा नहीं दिखा। बल्कि सब तो ये बोल रहे थे कि ट्रक वाले को पकड़ो, इसको बचाने से क्या फ़ायदा, मतलब इस तरीके का सोच हो गया यार। एक तो बूढ़ी थी, एक एजेड एजेड औरत थी, जब मैं उनको उठा रहा था हॉस्पिटल ले जाने के लिए तो वो साफ आके मेरे मुंह पे बोलती हैं कि इसको उठाने से क्या फ़ायदा, ट्रक वाले को जाके पकड़ो। तो यार लोगों का कैसा सोच हो गया है यार, मतलब दो मिनट पहले एक्सीडेंट हुआ है, अगर जितना जल्दी उनको हॉस्पिटल लेके जाया जा सकता था उतना जल्दी उनका जान बच सकता है। तो मैं बहुत लोगों को चिल्लाया, मैं बहुत लोगों को बोल रहा था कि भाई कोई पैर पकड़ो उनका, मैं हाथ पकड़ के उठा रहा हूँ, और ई रिक्शा वाला लोग को बुला रहा था ताकि कोई हेल्प करने आ सके, पर कोई नहीं आ रहा था।
बट एक ई रिक्शा वाला आया उधर से, फिर हम लोग दोनों ने मिल के उसको उठाया, ई रिक्शा पे बैठाया और एम्स में लेकर गया। और मैं ई रिक्शा वाला और उस आदमी से मैंने गमछी मांगा ताकि उनके सर पे लपेट सकूँ पूरा, ताकि खून रुक सके। और वही हुआ भी, लगभग मैंने लपेटा उनका पूरा गमछी जो था वो पूरे सर पे लपेटा। एक दो मिनट बाद वो ब्लीडिंग जो था जितना हो रहा था वो पूरा अप्रॉक्स लगभग बहुत कम हो गया था ब्लीडिंग। उनको लेकिन होश नहीं था, ठीक है ना, क्योंकि घबरा गए थे, किसी को भी एक्सीडेंट होगा, इतना बड़ा ट्रक से एक्सीडेंट होगा, ऑब्वियस सी बात है कि वो घबरा जाएंगे। तो मेरे पास एक बोतल पानी था, मैं पूरा उनसे उनको पानी से नहाया तो उनको पूरा आँख खोला। अब हॉस्पिटल वाला भी अलग कांड है, वहाँ पर जब उनको लेके गया तो बोलते हैं बेड खाली नहीं है। मतलब एक बंदा जिनका सर फटा हुआ है, सर से खून गिर रहा है, सामने वाले को भी दिख रहा है कि सर से खून गिर रहा है इसका, फिर भी उसको बोलते हैं कि यार यहाँ बेड खाली नहीं है। फिर जैसे तैसे करके दो तीन मिनट में बेड अरेंज हुआ और फिर उनको हॉस्पिटलाइज़ किया गया। तो पहले तो उनका बीपी इतना कम हो गया था कि कुछ करने में बंद नहीं रहा था, क्योंकि क्या होता है मेडिकल में क्या होता है कि किसी इंसान का अगर बीपी कम जाता है ना तो उसमें नहीं कुछ कर सकते हम लोग। तो सबसे पहले तो उनको स्लाइम ये सब चढ़ाया गया पूरा। अब वो सब होने के बाद मैं उनके फैमिली ये सबको बुलाया उनके फ़ोन नंबर से, और आधे घंटे एक घंटे वेट करने के बाद उनका फैमिली ये सब आया था। फिर जब डॉक्टर से पूछा कि ये बच सकते हैं कि नहीं बच सकते हैं, तो उन्होंने बोला कि हाँ आउट ऑफ डेंजर है, कोई दिक्कत नहीं है। वहाँ पर वो टाका ये सब लगा दिए पूरा। मैं बस ये बोलना चाह रहा हूँ कि लोग का कैसा सोच हो गया है। अगर सच बोलूँ तो अगर मैं वहाँ पे नहीं हेल्प करता उनका, अगर मैं वहाँ पे नहीं रहता या पाँच मिनट दस मिनट बाद आता, तो खून गिरने की वजह से उनका स्पॉट डेथ हो सकता था वहाँ पे। मतलब पता है, मैं जब यहाँ पर हाथ रखा था मतलब खून बचाने के लिए, तो पता ही नहीं चल रहा था कि यहाँ सर फटा कहाँ पे है, मतलब इतना ज़्यादा फट चुका था। और वहाँ पे एक ऐसा इंसान नहीं था कि उनको उठा के सौ मीटर आगे एम्स पटना है वहाँ पर लेके जाया जा सके। ऐसा सोच हो गया लोगों का। लेकिन अगर मुझे सिंपैथी लेना रहता तो मैं उनका फ़ोटो, उनका वीडियो बनाता, उनका फ़ोटो खींचता, ठीक है, ये सब कांड करता, जो बिल्कुल अच्छा बात नहीं है। मैं भी तो बोल सकता था कि हाँ मेरे घर पे बहुत ज़्यादा ज़रूरी काम है तो इनको तो कोई और हॉस्पिटल लेके चल ही जाएगा, तो मैं क्यों लेके जाऊँ। मेरे पास ये बहाना रह सकता था जो नॉर्मल सबके पास रहता है। और बहुत सारे लोग क्यों नहीं लेके गए उनको, ताकि लोगों को लगता है कि वो फंस जाए, कोई केस में फंस जाएंगे इसलिए वो नहीं लेके जाएंगे। मैं कोई फंस गया क्या कोई केस में? मुझे कोई पुलिस स्टेशन से कॉल आ रहा है क्या कि आपको अरेस्ट किया जाएगा क्योंकि आपने एक बंदे का जान बचाया है? तो थैंक यू सो मच. इस वीडियो का क्या मोटिव था आपको पता चल गया होगा। आपके फैमिली में से कोई भी मेम्बर अगर वहाँ पे रहता तो आप खुद सोचो आपको कितना बुरा लगता। भगवान करे ऐसा हो नहीं, पर इमेजिन करो कि अगर आपके कोई फैमिली मेम्बर वहाँ पे रहते हैं और उनका कोई मदद नहीं कर रहा है तो आपको कितना बुरा लगता। तो सेम चीज़ दूसरे फैमिली के साथ भी हो सकता है। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है ताकि लोगों का आँख खुल सके और लोगों को इंसानियत पे भी भरोसा हो सके। Thank you.